नमस्कार, न्यूज नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ अजीत। एक अगस्त का पहला दिन आपकी जेब के लिए खास दिन है। आज के दिन देश में वित्तीय मामलों में खास बदलाव का दिन है। यह बदलाव आम आदमी के काम और जरूरतों से जुड़े हुए हैं। इसमें आय, एलपीजी के दाम में बदलाव के साथ ही ITR फाइल करने के लिए पेनाल्टी, एक्सिस बैंक के क्रेडिट कार्ड से जुड़े तमाम नियम शामिल हैं। सबसे पहले बात करते हैं गैस सिलेंडर की। सरकारी तेल कंपनियों ने आज यानी एक अगस्त को कमर्शियल गैस सिलेंडर के दामों में बड़ा बदलाव किया है। आज से कमर्शियल गैस सिलेंडर के दाम सौ रुपए कम हो गए हैं। इस बदलाव के बाद अब नई दिल्ली में एलपीजी सिलेंडर सोलह सौ अस्सी रुपए हैं। हालाँकि घरेलू एलपीजी सिलेंडर की कीमतों में कोई बदलाव नहीं किया गया है। लोगों को उम्मीद थी कि आम लोगों को रसोई गैस सिलेंडर की कीमत में थोड़ी राहत मिलेगी, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। हालाँकि 16 अगस्त को फिर से एक बदलाव की उम्मीद है। इसके अलावा 16 अगस्त को सीएनजी पीएनजी के दामों में भी बदलाव हो सकता है। दूसरी बड़ी अपडेट ITR को लेकर है। ITR फाइल करने की अंतिम तारीख इकतीस जुलाई 2023 थी। अगर आपने डेडलाइन मिस कर दी है और आपको आईटीआई ITR फाइल करना है तो अब आपको पेनाल्टी देनी होगी। आज से ITR फाइल करने पर आपको एक हजार रुपए से पांच हजार रुपए तक का जुर्माना देना पड़ेगा। इसके अलावा अगर आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की अमृत कलश स्कीम में निवेश करने की सोच रहे हैं तो आपके लिए आखिरी मौका है। इस स्कीम के तहत 400 दिन की एफडी पर सात दशमलव एक फीसदी ब्याज दर सामान्य ग्राहकों को मिल रहा है। वहीं सीनियर सिटीजन को सात दशमलव छह फीसदी ब्याज दर मिल रही। इसमें निवेश करने के लिए आपके पास 15 अगस्त 2023 तक का वक्त है। अगर आपको बैंक में काम है तो आपको बहुत ध्यान की जरूरत है। इस महीने बैंकों में छुट्टियों की भरमार है। इस महीने बैंक कुल 14 दिन बंद रहेंगे। दरअसल इस महीने 15 अगस्त रक्षाबंधन समेत तमाम छुट्टियाँ हैं। ऐसे में शनिवार और रविवार को मिलाकर कुल 14 दिन बैंक बंद रहेंगे। इसके अलावा एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करने वालों के लिए जरूरी खबर है। फ्लिपकार्ट पर अगर आप इस कार्ड को इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है। इस पर डेढ़ फीसदी कैशबैक मिलता था जो अब 12 अगस्त के बाद नहीं मिलेगा। यही नहीं, सरकार की घोषणा के अनुसार 1 अगस्त 2023 से 5 करोड़ रुपए से अधिक टर्नओवर वाले कारोबारियों को इलेक्ट्रॉनिक इनवाइस देना पड़ेगा। ऐसे में जीएसटी के दायरे में आने वाले कारोबारियों के लिए यह जरूरी है कि वे संबंधित नियमों के बारे में विस्तार से जानकारी हासिल करें और इलेक्ट्रॉनिक इनवाइस की तैयारी कर लें। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, लेकिन जाने से पहले सबसे जरूरी बात, हमारे चैनल न्यूज नेशन को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए। इसी के साथ ही इस वीडियो को लाइक करना न भूलें। बने रहें न्यूज नेशन के साथ।